हेलो स्टुडेंट्स गुड मॉर्निंग मैं सुनीता रुणा सास्त्री स्पूर्द्वराती जा रहे ही ओन्लेन क्लासिज में आप सब का स्वागत करती हूँ मैं क्लास नाइट इंग्लिश क्रामर के बारे में आपको जानकारी दे रहे हूँ और मैं आपको इतना बताना चाहिए कि कुछ बच्चे डेली कॉम्हेंट करके या फॉन कॉल करके हमसे पूछ रहे हैं कि हमें पेर कॉपी में काम करना है या नहीं करना तो ASDA permission रखी सर हमने कहा है कि आप पेर कॉपी में काम करें क्यूंकि आपका काम यह किया वह वेश नहीं जाएगा, क्यूंकि क्लासर में अगर रिपीट भी किया जाएगा तो कोई दिकत नहीं है, आपको काम वापिस नहीं करना पड़ेगा, यदि आप नोटे हैं, तो आपको उसे समझने में आसानी होगी, और आपको यह जानकर हैरान होगी कि कुछ बच्चों ने होंबर कर लिया और उन्होंने करके मेरे पास उसकी वीडियो बना के वेजी, तो मुझे बहुत खुशी हो इस बात की, कि उन्होंने इतनी जल्दी इस बात को समझा, अपनी पड़ाई की वैल्यू समझी और उस काम को किया भी, और मेरे पास उ इसलिए मैंने पहले लिख कर रखा हुआ है, ता कि कुछ बच्चे जल्दी से नौट करने में उन्हें देख कर नहीं होती, क्योंकि साथ साल लिखने में हम जल्दी रफ कर देते हैं, तो वे बच्चे नोट नहीं कर सकते, तो आप जानते ही है कि मैं आपको टॉपिक करा र बहुत इंट्रेस्टिंग टोपिक है, इसलिए आप इसमें इंट्रेस्ट लें और मजे लेकर समझेगे, बरब एक्रिमेंट, आज हम चलते हैं, रूल नमबर फिफ्टेंग की ओड, क्लेक्टिव नौट, आप नौट के बारे में जानते ही है, यह निकि सुमू वाचक संग संग्या, संग्या, जानते हैं कि संग्या होती है, तो उसी के बारे में बात की जाएगे है, यह निकि क्लेक्टिव नौट का प्रियोग एक स्मू के रूप में किया जाए, तो वहां हमेशा सिंगुलर वर्ग का प्रियोग किया जाता है, अब यह नौन कैसी होती है, आपको बता रही हूँ जैसे आपके समय लिखाओ है पॉब्लिक यानि कि जन्ता तो जन्ता शब्जु है इसे हम एक सुमू के रूप में लेते हैं क्योंकि बहुत सी लोगों का सुमू होता है और इसे हम सुमू के रूप में प्रयोग लेते हैं इसलिए इसे क्लेक्टिव नाउन के किसी बखा जाता है इसी प्रकार फूर ऑब करते हैं तो किसी एक फूर की बात नहीं होती है फूर बहुत से होते हैं तो हम इन्हें फूर नाम देते हैं यानि कि बोजन तो इसलिए ही भी सुमुवाज़त संग्या है क्लास क्लास की बात करते हैं तो यह भी हमने क्लास की बात की कि 9th क्लास तो 9th क्लास किसी एक विशेश कक्षा की बात नहीं हो रही पूरी 9th के जितने भी शेक्संद है उन सब के बारे में बात की जा रही है कि 9th Class, यहनकी Class, टीम, आप जानते हैं कि टीम होती है, जिसे किर्केट टीम, कुटबोर टीम, इदल होता है, समूव होता है कुछ लोगों का, और इसी परकार लगेज, सामान, हमने सामान की बात कि अब सामान में एक अटेशिक भी हो सकता है, दो बैक्स भी हो सकते हैं, दस आ इसी परकार मोब, मोब कहते हैं, उगर भीड को, बढ़की हुई भीड, जब गुसा है हुए लोग होते हैं, उनकी जो भीड होती है, वो कहलाती है, मोब, ओके, तो यह सबते क्लेक्टिव नाउं और भी अरना कही है, लेकिन इतना नहीं हो सकता है कि हम एक ही टॉपिक को ल तो हमारा पहला एक्जामपल है, दा आर्मी ओफ इंडिया डैश वेरी स्ट्रॉंग, जिन बच्चों को टॉपिक समझ में आता जा रहा है, वो इनके जो रैकेट में दिये गए हैं, उनमें से फिल कर सकते हैं, मेरे समझाने से पहले, ताकि जब मैं समझाओं तो वो क्लियर कर सकते हैं, कि उनका अंसब सही था या गल्य ता, अविन आर्मी ओफ इंडिया, हम यह आर्मी की बात कर रही हैं, किसकी आर्मी, इंडिया की, इंडिया की आर्मी सेनफ की बात कर रही हैं, is very strong, तो यहां हमने कहा ता, आपको कि सिंगुलर वर्ट का ब्रियो किया जाएगा, तो इन दोनों में सिंगुलर कोन सी है इस जो कि मैं आपको बार-बार बता चुकी हूँ कि यह हेल्पिंग वर्फ हैं दोनों और इसके लास्ट में S है S4, सिंगुलर कि इसकी पहचान है Next sentence हम देखते हैं the class – going for picnic जैसे मैं अभी आपको बता है था कि यह हम कह रहे है class going for picnic अब class picnic पर जा रही है तो किसी एक 9th के मालो 5 या 6 section है तो किसी एक class की बात नहीं हो रही पूरी जितने भी section है वो सारे उसी 9th class की category में आते हैं तो महां वो क्याक लएगा कि पूरी की 9th class जो है वो picnic के लिए जा रही है है इस बाद भी जान दे है यदि आप हिंदी कर सकते हैं तो आप हिंदी करके भी इस topic को clear कर सकते हैं यदि कर सकते हैं तो नहीं कर सकते तो आप rules पर depend है तो अब आप यहां क्या प्रिकरेंगे class is क्योंकि stimuler बर्म प्रिकी जाएगी अब हम चलते हैं थर्ड sentence की ओर आर्मी इस आप तो बोलोगे कि मैडम ने तो भी कहा था कि इसने आर्मी आता है फिर मैडम ने यहां आर्मी कैसे लिख दिया यह मैंने इस concept को थोड़ा सा clear करने लिए लिखा है कि यदि हमारे sentence ने आर्मी दिया जाएगा तो हमने similar बर्वरी है परन्तो यदि हमारे sentence ने आर्मी जा गए तो आप समझते हैं कि आर्मी अपने आप में plural हो गया यह जो subject है यह क्या हो गया plural तो armies of India and Pakistan अब दो आर्मी की बात हो रही है तो जब दो आर्मी की बात हो रही है तो वहाँ पर क्या लगेगी plural बर्वर्व लगेगी यह इस topic में यह इस rule में नहीं है परन्तो यह clear करने के लिए समझाय जाता है कि यदि आर्मी आजाए तो वहाँ singular बर्वर्व बर्वर्व जाएगी और यदि आर्मी आजाए तो सेनाओं के बार में बात की जाए तो वहाँ प्लूरल बर्वर्व बर्वर्व जाएगी तो यहां कौन सी बर्वाएगी और तो संटैंस क्यों जाएगा हमारा इंडिया एंड पाकिसान आर एड दा बोर्डर इसी प्रकार मैंने आपको कल एक पुलीस के बर्वर्व जान कर दी तो वहाँ मैंने आपको बतायता है कि यदि पुलीस हो तो वहाँ हमेशा प्लूरल बर्व का प्रयोग किया जाता है प्रतु वहाँ भी ज्यान देना है कि यदि वहाँ पुलीस मैं आ जाएगा तो सिंगुलर बर बरिट जाएगी ओके अब हम आगे चलते हैं आई हो कि आपको यह रूज समय में आ गया होगा मैं एक पर पी रिपीट कर देत क्यों क्लेक्टिव नाउन यानि कि स्मू वाचक संग्या का प्रयोग जब एक स्मू के रूप में होता है तो वहाँ हमेशा सिंगुलर बर का प्रयोग किया चाता है और भी नाउन कौन सी है पॉब्लिक, फूर, क्लास, टीम, लगेज, मोग और भी कई हैं या आर्मी था इस सिंगुलर घुक का प्रयोग किया गया, या कलास था इस ज़िए इसका प्रयोग किया बारा ने चेंड कर दिया, तो हमारे संटेंस में सिंगुलर बर करति Liver是不是, अब हम अगले रूल के और चाहते हैं, यदि किसी पुस्तक अथ्वा, पत्रिका का नाम, मैंग जिन, मैंग जिन पते हैं, मनोहर कहानियां यह इस तरह के जो भी हम पत्रिका यह पढ़ते हैं, उनका नाम, देखने में ऐसा लगे, जिसे मनोहर कहानियां, अब मनोहर कहानियां नाम तो है, प्रन्तु है वो एक मैगजीन का नाम, किसका नाम है, एक ही मैगजीन का नाम, अब जब एक ही मैगजीन का नाम है, हलाकि उसकी हजारों प्रितियां होंगी, लाकों प्रितियां भी हो सकती है, प्रन्तु नाम किसका है, एक ही मैगजीन का नाम है तो यह एक ही मेगजिन का नाम होता हो और वो प्लूरल प्रतीत हो ऐसा लगता हूँ पढ़ने के में कि वो प्लूरल है तो भी वहां सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया चाहता है नाम बले ही फ्लूरल हो जैसे एक जंपर erenा वार and पीस अब यह एक भूक का नाम है नोवल का नाम है वार and पीस अब हमें देखने में क्या दिछता है कि फ्लूरल है वार भी आगए प्रिंश भी आगए योद खाय प्रन्तु नहीं ऐसा नहीं है ये एक भूक का नाम है एक न singular verb का प्रयोगी किया जाएगा word and place is an interesting novel ओके अब हम अगले रूल क्यों चलते हैं यदि किसी subject का नाम subject आपको में जाना subject विशे कोई भी विशे जो हम पढ़ते हैं जिसे mathematics, civics politics इस नकार से तो यदि किसी subject यदि subject का नाम plural लगता हूँ प्रतीत हो तो भी वहाँ singular उबर का प्रियोब होता है मैं इसलिए इनके बारे में जारा लिखने लगी क्योंकि कुछ बचेट नोट कर रहे हैं फिर उनको दिखत नहीं होगी वे आराम से इसको नोट कर लेंगे तो उन्हें समझने में आसानी होगी मैं फिर एक बार रिपीट कर रही हूँ यदि किसी सब्जेक्ट का नाम देखने पर प्लूरल प्रटीद हो रहा हो कि ऐसा लगा हो कि यह तो प्लूरल है तो भी वहाँ हमेशा स्पिमुलर वर्ब का प्रियोग किया जाएगा यदि उससे समंधित संटेंस होगा उससे रिलेटेंस को इससंटेंस होगा तो वहाँ स्पिमुलर वर्ब का प्रियोग ही किया जाएगा एक्जाम्बल देखते हैं शिविक्स अब आप देखरों कि जैसी हैं आपने शिविक्स देखा तो मैं क्या लगा कि यह तो प्लूरल है लगाने ऐसा ही यह प्लूरल है प्रंदू नहीं यह प्लूरल लगे लेकिन है तो एक ही विश्य का नाम है तो एक ही सब्जेक्ट है ना इसलिए एक ही सब्जेक्ट का नाम है तो यहाँ स्पिमुलर वर्ब ही बरी जाएगी तो शिविक्स options है हमारे is or are तो हम क्या करेंगे is civics is a useful subject अब आप next sentence क्यों चाहते है today politics dash become dirty politics अब यह भी सुनने में आपको राय नहीं दिक आप सुनते ही हो politics सुनने में plural लग रहा है प्रन्तु हम इसे plural की तरहें treat नहीं करेंगे हम इसे singular की तरहें treat करेंगे और इसके साथ singular word का प्रयोगी किया जाएगा तो हमारे option में है has or have तो हम कोन सी word प्रीड करेंगे has किसी मैंने आपको गताया था कि यदि word के last में has हो तो वो singular पोटी है has for singular तो हम इसे तरहें गरेंगे has today politics has become dirty यदि किसी कुस्तक अथ्वा पत्री का यनि की magazine का नाम plural लग रहा हो तो भी वहां singular word का प्रयोग खिया जाएगा और यदि किसी subject का नाम किसी विश्य का नाम plural प्रतीत हो रहा हो तो भी वहां singular word का प्रयोग किया जाएगा ओके विल्कुल भी मुश्किल नहीं है बहुत आसान है बस समझने भर्ती देख है जैसे ही आपको सुन में आया आपके दिमाग में फिट हो गया next sentence है कि यदि हमारे sentence के बीच में अब आप वहाट के बार में जानते ही है what, which, where, when यह होते हैं अब आपको मालूम है कि यदि एक starting में आते हैं तो यह प्रशन बन जाता है प्रशन बन जाता है इंडेरोगेटी sentence बना रेता है प्रशन यदि ये sentence के बीच में आये तो क्या होगा वो हमारा रूल है कि बाके के बीच में यदि who which what that आदी हो आदी बर्ड हो तो क्या करेंगे तो उससे ठीक पहले वाले तो उससे ठीक पहले वाले subject के अमसार subject के अनुसार बर्ड बर्ड आ जाएगा या बर्ड आएगा उससे ठीक पहले जो subject है उसी के अनुसार बर्ड बर्ड आ जाएगा या बर्ड आएगा अब अमरा संटेंस है he has a dog which dash killed अब डबरे फोर कहा है हमारा which जान दे which अब which से पहले जो subject हो क्या है a dog ये नहीं which से ठीक पहले जो subject दिया जा रहा है हराद कि यहां ही भी है, आप सोसथिक जो कि इसार यह ओगा, नहीं मैंने आपको बहुत, डॉले हुद की दिया होगा उससे ठीक पहले जो subject है तो ठीक पहले क्या दिया है? आफ दोपॉद तो ए डोप है, क्या है यह? यह singular subject है तो singular subject है तो हमारी verb भी singular ही बढ़ी जाएगी तो यहां हमारे options है was अथ्ववर तो क्या वरा जाएगा was अब आवना sentence क्या हो गया he had a dog which was killed मैं एक पर आपको वापी समझा दूँगी एक अगला sentence करवा दो next sentence है it is I who to blame अब यहां क्या है डब्रेट पर दिया हो है who और उसने पहले हमारा subject क्या है I I तो I के coding बढ़ बना जाएगा I के साथ हम क्या करेंगे is, r या m आप जब भी हो क्या बना जाएगा m क्योंकि I के साथ तो m helping work का प्रियोग किया जाता है तो हम यहां फिल करेंगे m इसी रूल को मैं कोई बापिस समझाना चाहूंगी क्योंकि थोड़ा सा समझने में टाइम लग सकता है समझने के बाद कभी भूलेगा नहीं यह मेरी गरंटी इसके बीच में यदि कोई भी डवले एच वर्ड हो इसके बीच वर्ड जो भी होते हैं डवले एच वर्ड डैट आदी हो उससे ठीक पहले वाले उससे ठीक पहले जैसे मैंने भी आपको बढ़ायाता कि यहां ही है हमें नहीं देखना यहां इट है हमें नहीं देखना हमें तो डवले एच वर्ड से बिल्कुल पहले जो देखना है जो पुर्पः हमारा आया है उसके according हमें जो वर्व हो फिट करनी है तो यहां हमारा A dog था, singular था, तो उसके साथ हमने बार helping word का प्रियों किया है और next sentence में हमारा I था, तो I के साथ हमने M helping word को फिल किया है, ओके? I hope कि आपको इतीनो रूस चारो रूस अच्छी के सुन में आ गया होगे, अब हम अगले रूस की ओर चलती है कि सुना बदी के साथ हमने में हमने किसितनी नोस अपनी को वे, गग्या है में दो तो रणया है कर चारी में कि कम सiónती है कर दो रूस वे पार Susi, तो इंग है पंग्रेजी के कुछ प्रेजी के बात्यांश्ट अम्रेजी के कुछ प्रेजी क्प्रेजी बात्यान्स के वी ज में एंड होता है प्रन्तु फिभी उनमें सिंगुलर वर्ब का प्रियोग किया जाता है पहले एक्जाम्प लेकिन प्रियोग किए्छाइब से शिए्ट प्रियोग कि युदें आप किया च्पाइब प्रियोग कि युदें अब देखें, अगरेजी के कुछ प्रैजिस, वाक्यांश के बीट में एंड होता है, प्रैज्चु एंड होने के वावजु भी उनमें हमिशा सिंकूलर वर्फ का प्रियोग किया जाता है, मैंने पहले एषैंप लिखाया, टाइम एंड टाइट, आप जाती हैं, इसी परकार कहारते जो ओती हैं, कहारते और मॉवावरी जो ओती हैं, उनमें भी यह विश्चा similar work का प्रियोग किया जाता है जैसे यहां दियो है time and tight समय और लहरें और नन weight या weights तो मैंने आपको बता है कि similar work बढ़ जाएगी तो similar work कोंसी है weights कि इसके last में ऐसे लगा हुआ है तो हम दिखेंगे weights समय और लहरें किसी का इतजाज नहीं करती है परकार दाल and rice दाचावल अमक्सक खाते हैं यह दोनों ही एक दूसरे के पूरक हैं इन्हें हम अलग करते हैं तो अलग अधीर सा लगता है तो हम इन्हें जो मेल करते होते हैं जैसे bread and butter इसी परकार दाल and rice तो इसलिए इनके साथ भी हमेशा singular वर्ट अपरियोग किया जाता है तो यहां singular वर्ट अपरियोग करेंगे दाल and rice is a good food दाल और चावल एक अच्छा बोचन है I hope कि जितने इस मैंने आपको रूस समझाए हैं वो आपको अच्छी द्रैसमें में आ गए होंगे और आप इन्हें नोट कर रहे होंगे कल हम इसी को जारी रखते हुए I hope कि कलिए सुनाट हो जाएंगे Thank you